महाराष्ट्र का हनुमान चालीसा विवाद गुरुवार को शिमला में भी गूंजा। यहाँ एंटी टेररिस्ट फ्रंट के राष्ट्रीय अध्यक्ष वीरेश शांडिल्य ने कहा कि हनुमान चालीसा गाना देशद्रोह कैसे हो सकता है। शांडिल्य ने आरोप लगाया कि महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार ने नवनीत राणा को जेल में डाल रखा है और केंद्र सरकार को नवनीत राणा की रिहाई करानी चाहिए और महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाया जाना चाहिए। वीरेश शांडिल्य ने कहा है कि एंटी टेररिस्ट फ्रंट राणा की रिहाई के लिए महाराष्ट्र जाकर जेल के बाहर प्रदर्शन करेगा।
वहीं मैं महाराष्ट्र सरकार को बर्खास्त करने की मांग करता हूं, जिसने हनुमान चालीसा, जो हमारे जो है इष्ट देवता हैं, जो अंग संग है हमारे, उनका हनुमान चालीसा गाने पर जो है नवनीत राणा आजाद सांसद को जेल में डाल दिया देशद्रोह के मामले में। ये देश के 100 करोड़ सनातनियों को सोचना पड़ेगा कि देश कहाँ जा रहा है। मैं बम्बई उस जेल के बाहर जाकर धरना दूंगा और सनातनियों को अपील करता हूं देव देवभूमि से कि हर घर के अंदर हनुमान जी का झंडा लगे और सुबह शाम एक बार हनुमान चालीसा गाई जाए और महाराष्ट्र सरकार को राष्ट्रपति बर्खास्त करें, ये मुहिम चलाई जाएगी।
शांडिल्य ने यह भी कहा कि एंटी टेररिस्ट फ्रंट देश विरोधी ताकतों के खिलाफ आंदोलन करने जा रहा है। हिमाचल प्रदेश में भी पुन्नू ने 29 अप्रैल को खालिस्तानी झंडे फहराने की धमकी दी थी। इसके विरोध में एंटी टेररिस्ट फ्रंट शुक्रवार को शिमला में खालिस्तानी और भिंडरावाले के झंडे को आग लगाएगा और भारत के तिरंगे को फहराएगा।
अब गुरपतवंत सिंह पन्नू, जो पाकिस्तान की आईएसआई, पाकिस्तान के लश्कर तैयबा से मिलकर हिंदुस्तान में आतंकवाद लाना चाहता है, पंजाब को आतंकवाद की आग में ढेलना चाहता है और देवभूमि पर उसने चैलेंज किया कि हम यहाँ खालिस्तान का झंडा लहराएंगे। हमने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया, एंटी टेररिस्ट फ्रंट की टीम आ गई, कल उनका झंडा भी जलाया जाएगा और भारत का तिरंगा लहराया जाएगा। जो भारत के संविधान से प्यार करते हैं, जो भारत के तिरंगे से प्यार करते हैं, जो इस शहीदों से प्यार करते हैं, अब उनको मैं हिमाचल से ऐलान करता हूं कि इन खालिस्तानी रूपी राक्षसों का अंत करने के लिए, इनका बीज नाश करने के लिए, इनका समूल नाश करने के लिए हमें एक मुहिम तैयार करनी पड़ेगी, जन आंदोलन तैयार करना पड़ेगा। उसके लिए अगर भगत सिंह की तरह मुझे फांसी के फंदे भी चीरने पड़े, मैं सीऊंगा। ये वही खालिस्तान है जिसकी नींव जो है जरनैल सिंह भिंडरावाला ने रखी, जिसको 6 जून उन्नीस सौ चौरासी को भारतीय सेना ने मारा था। जो अब इसका झंडा उठाएगा, जो खालिस्तान का झंडा उठाएगा, उसका इलाज देश की पुलिस की गोली और देश की आर्मी की गोली होना चाहिए। ये वही आतंकवादी हैं जो पाकिस्तान के अंदर बैठकर पूरे देश का माहौल खराब कर रहे हैं, इनके स्लीपर सेल जिंदा हैं। तो आज हिमाचल की धरती से पूरे देश में जन आंदोलन तैयार करने के लिए और खालिस्तान के खिलाफ एक मुहिम बनाने के लिए मैं एक रथ यात्रा निकालूंगा। मैंने आज से 20 साल पहले भी एक रथ यात्रा आतंकवाद के खिलाफ निकाली थी।
शांडिल्य ने केंद्र सरकार से पूछा है कि भिंडरावाला आतंकवादी है या देशभक्त, सरकार इसे लेकर स्थिति स्पष्ट करे। शिमला से योगराज शर्मा की रिपोर्ट, N1 Live के लिए।